इसको कांडी बोलते ये जब फोर्टी सिक्स पैंतालीस छियालीस तक जाती है तब उसकी लंबाई लमसम उसको अभी इसको जब अंगूर लगते हैं कच्चा अंगूर जब लगते हैं तो उसको में पूरा लाल अंगूर रहता है पहला हरा रहता है हरे के बाद लाल हो जाता है लाल के बाद काला हो जाता है।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
ये सबमेन बोलते हैं इधर। वो सबमेन में एक बेड में आपके उधर समझो खेती करते होंगे तो इधर बेड में एक नली डालते तो मैंने दो नली डाल दिया है।
अच्छा। हम्म। हाँ। ओ। देखो थाने मैं अटारी माटी बताऊं। हाँ देखो सा ये है इधर की ब्लैक मिट्टी। तो काका देखो फूल फूल बड़ा ताजा है।
ताजे आहे.
हाँ बहुत। ये इसको आपके इधर क्या बोलते हैं?
गोंडा.
गोंडा।
गोंडा हाँ.
हमारे उधर हजारी का गुलरा फूल बोलते हैं।
काय बोलते?
हजारी का गुलरा फूल।
हजेरी का गुजरा.
गुलरा मतलब सुहाना। तो सा हमारे देख रहे हो आप लोग, मैं फुल फूलों और महीने बैठा हूँ और हमारे चारों तरफ देखो हजारी हजारी गुलरा फूल।
हाँ हाँ.
और ये फूल जो है बहुत मात्रा में होता है यहाँ पे। तो देखो अभी मैं maharastra में गोले गांव वाले क्षेत्र में हूँ, जुन्नर एरिया में, और यहाँ की कृषि बहुत प्रसिद्ध है।
हम्म.
तो देखो काका फूल तो फूल है।
हाँ
तो अबे देखो मैं आप लोगों ने कही है कि गुजरात में भी आप लोगों ने गुजरात की खेती दिखाई, तो maharastra में maharastra की खेती दिखाऊं।
हाँ हाँ.
अभी कौन सा खेती यहाँ पर कर रखा है?
अब्बी अब्बी आत्ता सोयाबीन, ऊस, फुलं, कांदे आता परत लावायचे.
हाँ सोयाबीन, हाँ हाँ, अच्छा,
हा आता परत कांदे लावणार आहे, आता रोपं टाकायचे.
हम्म, हाँ।
हा
तो काका कह रहे हैं कि बाहर कांदा निकल रहा है और कांदा जा रहा है मंडी में, मंडी में जा रहे हैं।
हा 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 मंडी में हाँ ब- प्रसिद्ध आहे कांदा.
यहाँ का कांदा बहुत प्रसिद्ध है। हाँ, यहाँ पर ये थोड़ा सा आगे नासिक में दुनिया की सबसे बड़ी प्याज की मंडी है, ऐसा बताते हैं, है ना?
हा नाशिक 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 हा नाशिक फर्स्ट नंबरला आहे.
हाँ, तो अपने भारत में सबसे बड़ी प्याज की मंडी जो है नासिक में बताते हैं, और यहाँ का कांदा बड़ा ही उत्तम क्वालिटी का है।
नाशिक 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 जुन्नर. हा उत्तम क्वालिटी.
तो मैं आप लोगों ने अभी लेन जाऊं खेतों में। तो भाइयों राम राम, की करो आप सब एकदम ताजा वाला बढ़िया वाला। मैं आप रो भाई सुरेश देवासी अबार मोटरसाइकिल भारत भ्रमण यात्रा कर रही हूँ और आज मैं आपने बहुत ही बढ़िया जोरदार वीडियो में लेने आया हूँ। तो स्वागत है आप रो इन धमाकेदार वीडियो में। तो देखो मैं अटू आया तो थोड़ी देर पहले आपने मैं फूल वगैरह दिखा था, इन जगह में दिखा था गेंडा फूल, अपना है हजारी गुलरा फूल। लेकिन अबार मैं हूँ अट maharastra खेतों में, मैं सोचो कि आप लोगों ने आज maharastra की कृषि दिखाऊं। तो इन जगह में तो अबार जो है सोयाबीन की खेती बोई है, कांदा की खेती है और, और भी कई सारी खेती है जो आगे हाल नहीं ठा पड़ेला। अटे फ्रूट बहुत ज्यादा हुए, फल फ्रूट बहुत ज्यादा हुए इन क्षेत्र में। तो देखो अटे देखो ये ढोणिया बनाई है खेतों में, बंगला है, अटे लोग अटीज रिया करे और काम काज करे बैठा, बड़ो ताजो लोटो काम है। और आज की वीडियो भी बड़ी लोटी रहेला। तो थोरो स्वागत है इन वीडियो में, ठोको लाइक और सब्सक्राइब नहीं करियो तो करो सब्सक्राइब। हमारो आगे मत तो करो आवारा। देखो सा मार हाथ है प्रवीण भाई और ये अटारा बहुत ही अच्छा मतलब सिख सिख करसा हो। आप कितना पढ़े हो प्रवीण भाई? पढ़ाई कितनी की आपने स्टडी?
पढ़ाई फोर्टीन तक हो गई मेरी।
हाँ अच्छा यूं, तो अब खेती वगैरह बढ़िया जोरदार चल रही है।
हाँ एकदम जोरदार।
तो आ क्या नहीं खेती, ये किसकी खेती है यहाँ पे?
ये सोयाबीन।
अच्छा सोयाबीन है, तो इसके फली वली, अच्छा ये रहने फलियां लगी हुई है ना इधर तो।
हाँ हाँ अभी पंद्रह दिन में निकल जाएगी सब।
अच्छा ऐसा है क्या?
अच्छा हाँ ये वैरायटी अच्छी है, चार महीना लगता है।
ओ हाँ
उत्पन्न अच्छा है उसका।
अच्छा। और इसका निकाल क्या बोरी दो बोरी?
नहीं नहीं ये बोरी का क्विंटल में रहता है इसका बाजार वगैरह क्विंटल में रहता है सब जगह।
हाँ। अच्छा।
लेकिन अभी इधर एक एकड़ में कम से कम सोलह सत्रह क्विंटल जैसा जुताई वगैरह करता है ट्रीटमेंट वगैरह वो हिसाब से।
हम्म। इसकी बड़ी बड़ी टेस्टी लगी मेरे को।
हाँ फिर अच्छी वैरायटी अच्छी है उसकी।
हाँ बहुत मजा है। और ये इसकी देखो हाइट भी कितनी बड़ी बड़ी है।
हाइट वो वैरायटी अच्छी है ना इसके वजह से तो माल है ये माल कैसा है? ये देखो माल कैसा है।
अच्छा। तो देखो सा ये है देखो बाहर देखो सोयाबीन की खेती और फलियों। अरे जोरदार है। मतलब देखो।
ये ऊपर तक ऊपर तक आती है देखो एकदम एंड में भी।
वो देखो सा वो एक बूटो है ना सोयाबीन रो और बड़ो ताजो है। देखो आज नहीं थार भाई टोंस दी एक फली हमारे देखो एक ये काला गन्ना है।
हाँ। ये काला नहीं है वो काला अलग रहता है।
तो? हाँ।
ये रेगुलर जैसे छियासी जीरो बत्तीस एटी सिक्स जीरो थर्टी टू ऐसे करके वैरायटी है।
हाँ। हाँ। हाँ अच्छा ये वैरायटी का नाम है।
ये हाँ ये वैरायटी का नाम है।
हम्म।
इसकी उत्पन्न क्षमता भी अच्छी है।
अच्छा।
पंद्रह महीना में निकल जाता है। अभी ये नवंबर में निकल जाएगी।
नवंबर में।
नवंबर में बोलो तो ये महीना एंड नहीं तो अगले महीने निकलना शुरू हो जाए।
हम्म। अगले महीने में निकलना शुरू। और ये सोयाबीन चार महीने में निकलती है उत्तम क्वालिटी।
हाँ ये वैरायटी है के डी एस सात सौ छब्बीस करके और इसकी वैरायटी पूरा चार महीना लेती है।
हम्म। तो देखो प्रवीण भाई अपन मिर्ची लगाने वास्ते लाया अटे पण हम देखो मिर्चा थोड़ा सेटी हो। बड़ा जोरदार सुंदर खेत है अटे। और इधर की मिट्टी के बारे में आप क्या कहोगे? ये काली मिट्टी।
इधर maharastra में दो तीन प्रकार रहते हैं तो एक मिडल में एक हल्की मीडियम और काली।
हम्म। हम्म। हम्म।
मिडल में आती है।
वो उधर आपके वहाँ पक, पक्की काली नहीं है इधर पक्की काली है।
ये ये पक्की काली है वो हल्की है।
हाँ। हाँ।
तो समझो जैसे अभी प्याज के बीज डालने के तो उसके लिए हल्की मिट्टी और जब प्याज लगा नहीं तो उसके लिए काली मिट्टी में प्याज अच्छा निकलता है और ज़्यादा दिन तक उसकी स्टोरेज क्षमता बढ़ती है ऐसे।
बराबर। अच्छा। हम्म। अच्छा। बराबर।
हाँ।
तो देखो साहब मैं थाने वीडियो महीने आगे बरकी बतावला। बरकी मतलब थे बोला बरकी कोई तो बरकी यूँ है कि अटे maharastra में प्याज स्टोर करे नी लाटो।
हम्म।
आप गाँव में जुपान देवता नी ज्यों सारा रान ज्यों अटे एक जो है लाटो बनाया करे अलग हूँ और स्पेशल लाटो में प्याज कदी खराब नहीं है। क्या मैंने क्या गन्ना री खेती करनो कोई खावारो काम नहीं है जको वाली बात है। देखो थाने मैं अटारी माटी बताऊं। हाँ देखो सा ये है इधर की ब्लैक मिट्टी प्योर ब्लैक है ये। अलम जड़ी माटी है यूँ समझ लो थे काली ये गोल्ड ब्लैक गोल्ड है आपके इधर है ना?
ब्लैक ब्लैक एकदम एक नंबर।
ये तो प्यार ब्लैक है। इधर से काट दिए गन्ना।
हम्म काट दिया वो जो लगाते हैं ना गन्ना दूसरा गन्ना आने के लिए बीज के लिए काटा बराबर।
हाँ। उसके लिए बीज के लिए काटा। गन्ने की डंडी लगाते हैं है ना?
हाँ बस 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 बीज के लिए काटा। आई जा तिकडे जा पलीकडून घे।
तो देखो हमें मैं आटे गेंदा की खेती में आई गया हूँ।
हाँ जा।
ये यहाँ पे देखो आपने ये गेंदा के फूल तो लगा रखे हैं ठीक है पर इनके ऊपर सबके ऊपर ये तार क्यों जोत रखे?
हम्म। अभी ये पहले ककड़ी का था एक खी, खी, इस उसके ऊपर लगा हुआ है।
खीरे की सब पहले खेती थी यहाँ पे। हाँ बराबर। मैंने कहा ये तार का तो कहाँ ज़रूरत पड़ता होगा?
तार को वैसे इसको जरूरत पड़ती है कैसे ये जो झाड़ है समझो ये गेंदे के झाड़ है उसको फैल जाता है बड़ा हो जाता है तो उसके वजह से ये गिर जाता है।
हाँ। हाँ। बराबर। हम्म।
इसके वजह से उसको सपोर्ट के लिए ये हाँ हाँ ये सपोर्ट दे हाँ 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 बंदा हुआ दबा के रखता है ना वो अभी बारिश चालू थी ना तो उसके वजह से फूल खराब हो गई कुछ।
ओ अच्छा ये वाला जो सपोर्ट दे रखा है कि ऐसे ये रहेगा ना तो ये इसमें बंधा हुआ रहेगा। हाँ। तो देखो यूँ है कि बारिश में जो कोई नहीं अपन ज्यूं मूंग नूंग ना वे नहीं ज्यूं अपन देखो पूरा खेत गल जावे तो अटी देखो ये फूलों और झाड़ खराब हो जाया करे और बड़ो नुकसान भी है। तो एक बार प्रवीण भाई थोड़ा ये आम के बारे में बताओ ना कितने साल में आम लगता है एक बार?
ये तीन साल में पकड़ लेते इसको। जब साल डेढ़ साल की जब पौधा लगाते हैं उसके बाद तीन साल तक उसको आते हैं फल लेकिन रखते नहीं।
नहीं। हम्म। हाँ। तो अभी इस पे गए साल इस पे फल लगे थे है ना?
यस हाँ अच्छा लगे थे।
हाँ, ये कौन सी फ़सल है आम की?
ये केसर है हाँ और ये हापूस है ये हापूस है वो हापूस है हाँ।
ये केसर वाला है। कौन सा? तो ये केसर ये हापुस। तो देखो साहब पौधा महीने भी तो फ़र्क है। हम्म?
इसको कांडी बोलते ये जब फोर्टी सिक्स पैंतालीस छियालीस तक जाती है तब उसकी लंबाई लमसम उसको तीस फीट तक जाती है इसी।
हाँ। हाँ। ये तीस फीट लंबा होता है डंडा एक।
होता है होता है।
हाँ।
उसके वजह से तो अ, हमारे इधर एक एकड़ में जैसे डेढ़ सौ क्विंट डेढ़ सौ टन बोलते हैं ऐसे निकालते हैं एवरेज।
हम्म। ये यहाँ का पानी का पंपिंग सिस्टम है इधर देखो।
हम्म
ये मोटर पानी का लगा हुआ है।
ये इसको सैंड फ़िल्टर बोलते हैं।
हम्म।
जो जो नदी है उसके बाजू में बावड़ी है।
हाँ। बावड़ी है।
ना बावड़ी में जो मोटर चालू होते तो इधर से इधर अंदर पानी आ जाता है।
हम्म।
इसके अंदर रेती रहती है व्हाइट वाली तो सैंड तो उसके बोले तो निकाल के मिट्टी बिट्टी उधर जमा रहती है वो छान के नीचे से आती है फिर ये आगे और एक फ़िल्टर है।
हम्म। अच्छा। हाँ। ये वाला फ़िल्टर लगा हुआ ना ये।
हाँ हाँ एक डिक्स फ़िल्टर है दो प्रकार आते हैं इसमें डिक्स और जाली वाला ये डिक्स वाला फ़िल्टर है तो इसमें से फाइनल छान के आगे पानी चला जाता है ड्रिप की लाइन में।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। इन महीने प्याज रखा करे हवा भी लाग जावे और खराब नहीं हुए और पानी बचाने वास्ते देखो अड़ा अड़ा झरोका बने है तो बड़ो ताजो सिस्टम है और हम ही देख रहे हो आप गन्ना री खेती।
आ जाएगा उसमें से
ये कहवे कि बीस बीस तीस तीस फुट रा भी इनारा गन्ना रा झाड़ होवे। जियो देखो आप आ डंडी देखो गन्ना री आ वाली डंडी देखो आप देखो हेठ कट जा रही है आगे कट तक ही जा रही है ध्यान नहीं। बड़ी सुंदर खेती है यहाँ पर और इसमें देखो ये गेंदे के फूल है हजारी गुलरा फूल बोले जो बार थोड़ा देर पहले मैं आपने वीडियो में मैंने बताया था।
ये अट्ठाईस लाइन ही है पाँच फीट पे लाइन है और पूरा एरिया वो पचास गुंठा है।
अच्छा। हाँ। अच्छा पचास गुंठा मतलब हमारे भाषा में देखो तो दो हवा दो बीघा है और उन्नर महीने देखो ओ पूरो जो है देखो गेंडा रा फूल लगुड़ा है और बड़ा ताज़ा लागे। मैं पहली बार इन फूलों और महीने झूल रही हूँ घूम रही हूँ मजो आ रही हूँ मने ना। ये है ऐसा अपने ताज़ा ताज़ा फूल जो अपने भगवान ने देवी देवताओं ने बहुत प्रिय है।
अरे हाँ सॉरी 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 बराबर है।
और अड़ने देखो आप वो ऐसा अटे गन्नो रो खेत।
हाँ बराबर मैं गलत बोल दिया।
और इन खेतों में तो आप देखो जालियाँ तार बंधुड़ा के ये है अपने काकड़ी री खेती होवे नी उन वास्ते जो है नीचे नहीं पड़े और खीरो री खेती वास्ते लगायोड़ा।
हम्म, अढ़ाई बीघा।
हम ही देख रहे हैं आप प्रवीण भाई खड़ा है और आज मारा तो देखो लाला दो तीन दिनों जो है अपने दलजी है आते तो दलजी बड़ी हिम्मत करी मारी यात्रा महीने लाओ ले आज ये पूछो मत। तो प्याज का प्रोसेस क्या पहले जैसे वो वो चावल जैसा रहता है क्या?
नहीं नहीं ऐसा ही नहीं कुछ चावल जैसा। अभी मशीन है ट्रैक्टर के वजह से जरिए उसको डाल देते हैं प्याज को नहीं तो हाथ से भी डाल देते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
और पचास दिन में उसके पुनर्लागवड़ का सीज़न आ जाता है।
हाँ।
तो जब ये तब तक ये गेंदा बिंदा सब निकल जाएगा।
हाँ।
गेंदा निकलने के बाद उसको जुताई करके छोड़ देने का।
हाँ। हाँ।
बार बार पंद्रह पंद्रह दिन में उसकी जुताई करने की।
हाँ।
जुताई होने के बाद तो रोटर से उसको बारीक करके मिट्टी बारीक करके फिर उसको सपट बेड पाट देंगे।
हाँ।
तो वैसे चार महीने पकड़ के चलने का लमसम प्याज निकालने।
हाँ। अच्छा यहाँ पे जब पचास दिन का दौर शुरू होगा ना तब ये काम तो चल रहा होगा और कोई छोटे से खेत में वो बीज लगा रखे होंगे आपने है ना?
हम्म बराबर। हम्म
फिर ये पूरा क्लियर होगा तो यहाँ पे फिर वो चालीस चार महीने का प्रोसेस रहेगा ऐसा है ना?
बस बराबर।
तो अभी थोड़ा आगे चलते हैं वहाँ पे।
हम्म,
प्रवीण भाई आपको ये मतलब फूलों में ऐसा ही आम जीवन जीने में आपको बड़ा मजा आता होगा है ना?
एकदम मजा आता है। पहले से छोटे रहे छोटे से पहले से खेती होती है हमारे इधर।
हाँ। अच्छा तो देखो ये खटाखट तोड़ रहे हैं इनकी स्पीड भी बड़ी फास्ट है।
हम्म।
तो एक फूल रो गबीड़ मैं ही बुला दूं बैठ तो वो देखो अरे अरे बड़ो ताजो है। पानी बहुत ही मतलब मोटी मात्रा में चा, चाहिए होगा ऐसा है?
नहीं ऐसा कुछ नहीं।
तो इधर सब
इसके लिए ड्रिप्स बिछा हुए है।
हाँ।
ये ड्रिप लाइन का मेन है। ये सब मेन बोलते हैं इधर। वो सब मेन में एक बेड में आपके उधर समझो खेती करते होंगे तो इधर बेड में एक नली डालते तो मैंने दो नली डाल दिया है।
अच्छा। हम्म। हाँ।
जब हाँ हम्म, हाँ
ओ ये है असली राज। तो देखो सा वो है असली खेती रो राज के अटे ये ड्रिप डाले इसमें पानी निकलता है इधर से भी निकलता है।
हाँ इसमें दो दो हाँ तो जो पौधा रहते हैं उनको दोनों साइड में पानी मिलता है।
हम्म।
तो इधर की जो मूली रहती है उधर इधर की भी इधर भी खाद आता है उधर भी खाद आता है।
हाँ। हाँ। बराबर।
तो जितना एरिया में ज्यादा खाद जाएगी उसका पौधा उसको उठा लेता है।
हम्म। हाँ। अच्छा तो ये मतलब यह है कि पानी का बचाव भी हो गया और बराबर जड़ में पानी भी लग गया है ना?
जड़ में पानी मिलता है।
ए, हमें पार है वहाँ धीरे धीरे में अंगूर की खेती आ जाला अटने जावला जने और अटने अंगूर ही बोयोड़ा है तो बड़ो मजो आवेला अंगूर और महीने इसी पौधे से।
इससे पहले आठ बार तोड़ा। हाँ इसी पौधे से आठ बार हो गया अभी तक। कल तक आठ आठ बार हो गया।
हाँ। हाँ मैं यही तो पूछ रहा हूँ कि भाई मैं तो आज आया लेकिन यहाँ पर ये जो फूल है ना इसके कितना आठ बार आपने तोड़ दिया कितने दिन बाद में तोड़ते हो?
हाँ हाँ तोड़ दिया। वैसे चार दिन में तोड़ आता है उसका।
अच्छा चार पांच दिन में वापस अगला फूल निखर जाता है।
बराबर।
या मैं खावारी चीजों है कौन इनवा थोड़ा कोई सेम ठीक दो कोई।
और अब धक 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 धक। हाँ तो ये है अंगूर का खेत देखो यहाँ पे। और ये कितने साल पहले की खेती है?
ये ये पाँच साल हो गए उसको इसको।
इसको लगे हुए।
हम्म।
और अंगूर कितने सालों में लगते हैं एक बार?
हम्म, साल भर में एक ही बार निकलते हैं।
अच्छा एक बार निकलता है हर साल।
हाँ निकलता है हर साल में।
अभी ये आप बता रहे थे ना ये कि ये पूरा पौधा जो है?
ये ये टहनी इसके रखा हुआ है।
हाँ।
एक मेन टहनी इसको पाँच छः पकड़ते टहनियाँ।
हाँ। हाँ।
तो उसको स्टोरेज स्टोरेज होता है बाद में उसको उसके अंदर अंगूर का।
हाँ हाँ।
तो उसके एक जो छोटे छोटे नाजुक ऐसा फ्रूट निकलती है और इसको शेंडा फिर बाद में ऐसा निकाल देते हैं बड़ा होने के बाद।
हाँ ओके। हाँ।
फिर उसके ऊपर जो अंगूर का घड़ रहते वो निकलते हाँ फिर अंगूर लगता है।
हाँ। फिर अंगूर लगता है। हाँ।
वो प्रोसेस अभी दस पंद्रह दिन के बाद चालू हो जाएगी।
अच्छा ये जब अंगूर लगता है ना यहाँ पे तो ये बड़ा सुंदर लगता है खेत हरा भरा है ना?
बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही सुंदर, बहुत। मेरे पास उसके फ़ोटोज़ है, बहुत भारी, पूरा काला काला जब कच्चा रहता है तो पूरा लाल लाल रहता है अंदर।
हाँ। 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 अपन लोग इसमें चल रहे हैं ना तो ये ऐसा अभी अजड़ लग रहा है मतलब इसकी सुंदरता इतनी नहीं है है ना?
हम्म। नहीं। हम्म। अभी इसको जब अंगूर लगते हैं, कच्चा अंगूर जब लगते हैं तो उसको में पूरा लाल अंगूर रहता है, पहला हरा रहता है, हरे के बाद लाल हो जाता है, लाल के बाद काला हो जाता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
ये अंगूर है ना, काला वाला शरद करके वैरायटी है, इसमें एक जंबो आता है और शरद, ये दोनों वैरायटी इधर हमारे यहाँ चलती है ज़्यादातर।
हाँ। इस पे वो ग्रीन वाले अंगूर ही लगते हैं?
नहीं, यहाँ हाँ लगते हैं, लेकिन उसकी खेती कम होती है इधर, होती है लेकिन ज़्यादातर काली काले वाले अंगूर की, ये काले अंगूर है।
हाँ। ये अपन जहाँ है खड़े ये काले अंगूर है। हाँ इस पे काले अंगूर लगते
ये तोड़ने को है, ये कल टूट जाएंगे पूरा, ये पूरा साइज होगा इसका।
अच्छा। ओ देखो मतलब पूरा साइज़ होने के बाद कितना सुंदर लगता है ये।
हम्म, ये पूरा साइज होगा इसका।
हम्म तो देखो सा ये है प्योर गेंदे का फूल और बड़ा ही उत्तम है ये। और अभी देखो प्रवीण भाई फूल तोड़ रहे हैं। ये बड़ा सुंदर खेत है यहाँ पे, बड़ा आनंद आता है यहाँ पे खड़े रहते हैं तो बड़ा मज़ा आता है और बहुत सुंदर लगता है। लेकिन अब मैं किसान की तकलीफ़ बताता हूँ आपको। जब बारिश होती है ना तो ये ऐसे देखो ये फूल जो है खराब हो जाते हैं, इसमें बहुत नुकसान होता है इनको। और ये देखो ये बारिश के छींटों से ऐसे खराब हो जाते हैं। और ये ऐसे देखो पूरी नाली के अंदर पड़े हैं मतलब।
अजून थोड़ा काढायचं ना।
तो ये क्या चारे के लिए क्या?
हम्म चारे गाय के लिए चारा
ये गन्ना खाती है गाय काका?
एकदम एक नंबर, दूध अच्छी देती है।
अच्छा।
हम्म, हाँ गाय बढ़िया दूध देती है अभी।
जोरदार उत्तम है ना?
हम्म गिर गाय करके हमारे यहाँ, हाँ एक बछड़ा है उनके लिए उसका।
हाँ। अच्छा। और मैं थाने बताऊं कि शुरुआत में मैं आप लोगों ने कहे तो कि भाई इन जगह मते प्याज री खेती जो है बड़ी उत्तम क्वालिटी री है और प्याज स्टोरेज की कर करे और अटारी माटी गाड़ी है हमें वो बता दूं मैं थाने।
नाही झालं।
आ देखो आ देख रहे हो आ तो अपन जड़ी माटी है मतलब हल्की काली माटी है, बाकी ये यूं प्याज रखा करे ताकि कहे कि खराब नहीं है। ये आड़ी डंडियों गालुड़ी है और इन डंडियों माथे प्याज पड़िया रिया करे।
तो बिल्कुल ही खराब नहीं वे। और वो इतो बड़ो हॉल बनियोड़ो है, मतलब दो साइड है, उनने भी प्याज बढ़िया, इनने भी प्याज बढ़िया। और देख रहे हो आप, ये यूं प्याज स्टोरेज करन रखे देखो। तो सा आज मैं आपने इन वीडियो रे महीने अटारी बहुत ही अच्छी खेती फसल और अटारा खेत खलियान और अटारा कृषि री जो उत्तम क्वालिटी है, अटारी माटी है, ये सब बताई मैं इन वीडियो में।
हे ना खराब आहे म्हणून नाही तर काय.
तो भी बड़ी सुंदर लागी वेला वीडियो। चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करजो, इन्हीं प्रकार और ताजी ताजी अपडेट देखने वास्ते चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करजो। जल्दी मिलूं मैं थूं एक नई वीडियो रे महीने। जब तक आप सबने राम राम सा, एकदम मस्त रहो, स्वस्थ रहो, खाओ पियो, एंजॉय करो।
तोडायचं लईच खराब झालेत बरं का आत्ताचे.
राम राम सा।